Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और आज हम करने जा रहे हैं messages from the universe. आपकी लव लाइफ को लेकर यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, आज हम ये देखेंगे। So let's start. ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग है, सब लोगों के लिए ओपन है। सो लेट्स सी यूनिवर्स का क्या कहना है आपकी लव लाइफ को लेकर। सो, पहला है हमारे पास एस ऑफ सोर्ड्स, फिर है हमारे पास king of wands, the fool, two of swords, the hierophant, ten of pentacles, nine of cups और फिर है हमारे पास ten of swords. Bottom of the deck पर we have ten of cups. So ten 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 किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। सो, सबसे पहला मैसेज यूनिवर्स की तरफ से ये है कि एक साइकिल कंप्लीट होने वाला है, ये तकलीफ़ का साइकिल कंप्लीट होने वाला है, ख़त्म होने वाला है। आप लोगों की ज़िंदगी में हैप्पीनेस आ रही है, आप लोग अबंडेंस मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपकी विशेज़ पूरी होने वाली हैं, बट हैव फेथ। यूनिवर्स की तरफ से आपको ये कहा जा रहा है कि फेथ रखें अपनी सिचुएशन पर। आप लोगों की सिचुएशन बहुत बेहतर तरीके से अनफोल्ड होने वाली है। आप लोग कमिटमेंट मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बड़ा स्ट्रॉन्ग कोई रिलेशनशिप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, क्लैरिटी आ रही है आपकी ज़िंदगी में। बट आपको ये भी मैसेज दिया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से कि स्टे इन योर पावर, अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में कर लीजिए, अपने आप को आज़ाद करें कन्फ्यूजन से और थॉट्स से। सिवाय आपके, आपको इन थॉट्स से, इन कन्फ्यूजन से कोई भी आज़ाद नहीं कर सकता सिवाय आपके। सो क्लैरिटी आपकी ज़िंदगी में आ रही है, बट कोई चीज़ है जिससे आप बहुत ज़्यादा स्टक हैं, जिसके साथ आप आ, उसके बारे में आपसे ये कहा जा रहा है कि उस थॉट से, उस पैटर्न से, व्हाटएवर जो भी वो चीज़ है, उससे अपने आप को आज़ाद करें और फिर आप देखिएगा कि आपकी ज़िंदगी में मिरेकल होगा। बट स्पिरिट का ये कहना है, यूनिवर्स का ये कहना है कि आप कनेक्ट करें यूनिवर्स के साथ, सोर्स एनर्जी से कनेक्ट करें, जिसे भी आप डिवाइन सोर्स मानते हैं उनसे आप कनेक्ट करने की कोशिश करें, आपको आंसर्स मिलेंगे, क्लैरिटी मिलेगी। Spend quality time together. So I feel कि यूनिवर्स का आपकी तरफ से ये मैसेज है कि जो आपके लव्ड वंस हैं उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ। ये भी इंडिकेशन आ रहा है कि आपकी ज़िंदगी में एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आ रही है कि आप अपने पार्टनर से मिलने वाले हैं, क्वालिटी टाइम स्पेंड करने वाले हैं। Actions speak loudly, express your love through actions. कोई है जो आपसे अपना लव एक्सप्रेस करने वाला है अपने एक्शंस के ज़रिए। मे बी आप अपने एक्शंस के ज़रिए अपना लव एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, सो आपको उसमें कामयाबी मिलेगी। Take a chance on love, when we love our lives are change forever. So maybe कोई बहुत ज़्यादा रिलक्टेंट था, बहुत ज़्यादा ख़ुद को कोई रोक रहा था इस सारी सिचुएशन में, आप रोक रहे थे या आपके पार्टनर, बट आई फील के आप लोग रेडी हैं चांस लेने के लिए। नो मैटर व्हाट आगे रिस्क है, आई फील कि आप लोगों को कोई चीज़ रिस्क लग रही है, मे बी कोई एक्शन आप लेना चाहते हैं और आपको लगता है कि ये, ये रिस्क है, पता नहीं मुझे करना चाहिए या नहीं। सो आपसे ये कहा जा रहा है टेक अ चांस। यूनिवर्स का ये मैसेज है कि अगर आप कोई एक्शन लेने का आपका दिल कर रहा है तो आप वो करके देखें। uh, और इससे मुझे वो <laughs> एड याद आ गया, डर के आगे जीत है। <laughs> सो आई फील कि वही यूनिवर्स का कहना है कि डर के आगे जीत है। अपना डर निकालें, अपना फियर निकालें, जो भी एक्शन आप लेना चाहते हैं वो आप लें, इंस्पायर्ड एक्शन, उससे आपको फ़ायदा होगा। बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है forgiveness. Nothing is gained by holding on to past disappointments. So कुछ हासिल नहीं होगा डिसअपॉइंटमेंट्स के बारे में सोच सोच कर। फॉरगिव करें, माफ़ करने की एनर्जी अपने अंदर लेकर आएँ। अगर आप इस वक्त एंगर में हैं उसे रिलीज़ करें। यूनिवर्स का ये मैसेज है बिकॉज बहुत अबंडेंस, आपकी विशेज़ पूरी होंगी हर हाल में। यूनिवर्स का ये कहना है आपको। आप जो भी ख्वाब देख रहे हैं हैप्पी फैमिली का, कमिटमेंट का, जो भी आपकी विश है, जो भी आपकी ड्रीम है, वो पूरी होने वाली है। बट आपको कंट्रोल अपने हाथ में रखना होगा, आपको अपनी एंग्जाइटी को रिलीज़ करना होगा। जो भी चीज़ आपने अपने दिल से लगाई हुई है, स्टक है जिस चीज़ के अंदर आप, उस चीज़ को आप लेट गो करेंगे तो फिर आपका मसला हल हो जाएगा, आपसे कहा जा रहा है। सो आई ऑल्सो फील कि अगर आपको फॉरगिवनेस चाहिए थी किसी से तो आपको फॉरगिवनेस मिल जाएगी, आपको माफ़ कर दिया जाएगा। और अगर आपने किसी को माफ़ करना है तो आप माफ़ कर दीजिए। आपकी तरफ अपॉलोजी आने का भी आ, एक इंडिकेशन आ रहा है। मे बी आपसे कोई अपोलोजाइज़ करने वाला है बहुत जल्दी, आपके पार्टनर शायद आपसे अपोलोजाइज़ करने वाले हैं। आपकी एक कन्फ्यूजन अब ख़त्म होने वाली है, आपका ये जो साइकिल था तकलीफ़ का, ये ख़त्म होने वाला है और एक नया दिन आप लोगों के लिए आने वाला है। लाइट आ रही है आप लोगों की ज़िंदगी में। सो ये यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए मैसेजेस थे। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.